नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि मैं आपको ज्योतिष ज्ञान सीरीज के बर्थ चार्ट के बारे में बता रहा हूं। पिछली बार मैंने आपको द्रेष्काण चार्ट के बारे में बताया था, डी थ्री चार्ट के बारे में। इस बार मैं आपको नवांश चार्ट के बारे में बताऊंगा। तो ज्यादा समय ना वेस्ट करते हुए मैं नवांश चार्ट पे आपको दिखलाता हूं कि नवांश चार्ट क्या होता है और कैसे इसको हम लोग देखते हैं। तो ये आपके सामने स्क्रीन नजर आ रही है। इस स्क्रीन पे मैं आपके सामने एक कुंडली खोल लेता हूं। ये मैंने कुंडली खोल ली है। सबसे पहली कुंडली मैंने यहाँ खोली है। ये आप देखेंगे तो इसमें आपको डिफरेंट चार्ट बने दिखाई देंगे। ये आपको डी वन चार्ट आपका है जो कि जन्म का चार्ट है, जन्म कुंडली आपकी है। ये आपका नवांश चार्ट है, डी नाइन चार्ट है। ये आपका डी थ्री चार्ट है, द्रेष्काण चार्ट है। ये आपका नीचे त्रिशांश है। त्रिशांश चार्ट को बोलते हैं डी थर्टी। ये अरिष्ट का चार्ट होता है जो बताता है कि अरिष्ट होने वाला है या नहीं होने वाला है। इसमें बैठे ग्रह की जब भी दशा होती है तो इंसान के जीवन में थोड़ा बहुत अरिष्ट अवश्य होता है। ये जरूर चेक कर लेना चाहिए। कई बार क्या होता है, किसी ऐसे ग्रह की दशा होती है और वो ग्रह अच्छे भाव में बैठा होता है, फिर भी उस दशा के परिणाम हमको अच्छे नहीं मिल रहे होते, तो हम सोचते हैं कि ये क्या प्रॉब्लम हो रही है। तो उसको ये चेक कर लेना चाहिए कहीं वो डी थर्टी के लगन में तो नहीं बैठा हुआ ग्रह है। तो डी थर्टी के लगन में जो ग्रह बैठा होता है, यानी सूर्य की दशा जब भी इस जातक की आएगी तो कुछ ना कुछ कष्ट इसको अवश्य मिलेगा, क्योंकि डी थ्री के लगन में, डी थर्टी के लगन में सूर्य बैठा है। खैर, आज हम बात कर रहे हैं डी नाइन के बारे में। डी सेवन, डी थ्री को मैंने आपको बता दिया द्रेष्काण चार्ट के बारे में। डी नाइन चार्ट कैसे देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है कि डी नाइन चार्ट कैसे देखें। तो डी नाइन चार्ट देखने के लिए भी वही विधि आपको अपनानी है जो डी थ्री में अपनाई थी। सबसे पहले हम लोग डी नाइन चार्ट में देखेंगे कि डी नाइन चार्ट के लगन भाव में, यानी यहाँ का जो लगन है वो ये लगन है, पहला भाव, इसमें कौन सी राशि है। इसमें ग्यारह नंबर राशि है, ये हमने चेक कर लिया। अब ये ग्यारह नंबर राशि डी वन चार्ट के कौन से भाव की राशि है, तो ये वन टू थ्री फोर, यानी डी वन के चौथे भाव की राशि है। यानी डी नाइन के लगन में डी वन के चौथे भाव की राशि है। तो डी नाइन का लगन जो होता है वो बेसिकली एक टाइप से आपकी पत्नी का लगन हो जाता है। ये हम पत्नी के लिए स्टडी कर रहे हैं, विवाह के लिए स्टडी कर रहे हैं। जब हम विवाह के बारे में स्टडी करेंगे तभी हम डी नाइन चार्ट को डिटेल में देखेंगे। विवाह भाव तो हम लोग देखते ही हैं, उसके बाद हम डी नाइन चार्ट भी डिटेल में देखेंगे। उसके अंदर हम प्लस माइनस करेंगे कि भाई प्लस कितने आ रहे हैं, माइनस कितने आ रहे हैं, तब हम लोग डिसाइड करेंगे कि इनका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। जैसे इस कुंडली में देखें, इस कुंडली में क्या किसी भाव, ये सातवां भाव विवाह का भाव होता है, क्या किसी की दृष्टि है? सिर्फ गुरु की दृष्टि है यहाँ, गुरु की दृष्टि है तो ये दृष्टि बहुत शुभ दृष्टि है, तो दृष्टि यहाँ पे बहुत अच्छी है सातवें भाव पे। सातवें भाव का स्वामी कहाँ गया है? गुरु। सातवें भाव का स्वामी शुक्र कहाँ है? वो केंद्र में बैठा हुआ है। ये भी बहुत अच्छी पोजीशन है उसकी। सातवें भाव का स्वामी केंद्र में बैठा हुआ है। केंद्र में बैठ के इसके ऊपर कोई अनिष्ट प्रभाव नहीं है, किसी ग्रह की कोई दृष्टि इसके ऊपर नहीं है। सातवें भाव का जो कारक होता है शुक्र होता है, वो भी केंद्र में बैठा हुआ है, तो ये भी है। तो इसका हम कह सकते हैं इस कुंडली को देख के कि वैवाहिक जीवन सुखी होगा, लेकिन उसके बावजूद भी वैवाहिक जीवन में कभी कुछ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन डी वन चार्ट से हमको ये नजर आ रहा है कि इसका वैवाहिक जीवन सुखी होगा। इसलिए हमको डी नाइन चार्ट भी देख लेना चाहिए, क्या डी नाइन चार्ट भी इसको सपोर्ट करता है या नहीं करता है। अब डी नाइन चार्ट में देखें तो डी नाइन चार्ट में लगन में जो राशि है वो डी वन चार्ट के चौथे भाव की राशि आ रही है। तो हमने ये बताया कि डी वन चार्ट के लगन में जो डी नाइन चार्ट के जो लगन में राशि हो वो बेसिकली आपकी पत्नी की लगन होता है एक तरीके से। तो कहने का मतलब ये है कि डी वन के चौथे भाव की राशि यहाँ पे आना, इसका मतलब है कि पत्नी आपके लिए सुख लाएगी, पत्नी आपके लिए सुख लेके आएगी। अब डी वन का लग्नेश, डी नाइन का लग्नेश देखेंगे। लग्नेश कौन बनता है? शनि बनता है। शनि कहाँ गया है? त्रिकोण में गया है। एक, दो, तीन, चार, पांच, पांचवें भाव में गया है, जो कि त्रिकोण का भाव होता है। तो शनि की पोजीशन बहुत अच्छी है। ये छठे, आठवें, बारहवें भाव में नहीं होना चाहिए। हमारी दो कंडीशन ऐसी हैं कि छठे, आठवें, बारहवें भाव में लग्नेश ना हो। तो हमने देखा कि डी नाइन चार्ट का लग्नेश जो है वो भी त्रिकोण में गया है, वो भी छह, आठ, बारह भाव में नहीं है, जो कि बहुत अच्छा है। तो दोनों पॉइंट हमारे बहुत अच्छे आ गए। डी नाइन के लगन में जो राशि है वो भी अच्छी है, डी नाइन का जो लग्नेश है वो भी अच्छे भाव में गया है। अब हम देखेंगे कि डी नाइन का सेवंथ हाउस, डी नाइन का सेवंथ हाउस देखिए, ये इसका सातवां भाव। इसमें देखते हैं कौन सी राशि है। ये पांच नंबर राशि है। डी नाइन के सेवंथ हाउस में पांच नंबर राशि है, और ये पांच नंबर राशि डी वन चार्ट के कौन से भाव की है? ये डी वन चार्ट के दसवें भाव की राशि है। तो, तो ये भी बहुत अच्छी बात है, केंद्र की राशि वहां पे गई है, तो हो सकता है कि पत्नी जॉब करने वाली हो, क्योंकि डी वन के दसवें भाव की राशि आपके सेवंथ हाउस में गई हुई है, तो पत्नी जॉब करने वाली हो सकती है। तो कहने का मतलब यह है कि छठे, आठवें, बारहवें भाव की राशि वहां पे नहीं जानी चाहिए। तो हमने देखा कि डी नाइन चार्ट के सातवें भाव में जो राशि है वो डी वन चार्ट के दसवें भाव की है, जो कि बहुत अच्छा है, केंद्र भाव की राशि। अब हम चेक करेंगे कि डी नाइन चार्ट का जो सातवां भाव है उसका स्वामी की स्थिति क्या है। उसका स्वामी बनता है सूर्य। सूर्य कौन से भाव में गया है? छठे भाव में गया है।
तो यहाँ हम कह सकते हैं कि थोड़ा डाउन हुआ है, लेकिन इतना डाउन नहीं हुआ क्योंकि सूर्य, शनि, मंगल ये पाप ग्रह होते हैं और इनका छठे भाव में जाना इतना बुरा नहीं होता। इनके कारकत्वों में वृद्धि होती है, छठे भाव में ये अच्छा फील करते हैं अपने आप को। आठवां बारहवां भाव में जाना तो बहुत ही बुरा होता है, आठवें और बारहवें भाव में जाना। तो हम कह सकते हैं कि ऑन एन एवरेज ये भी अच्छा है। उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, डी नाइन का कारक देखेंगे। मैंने बताया था कि हर कुंडली का एक कारक होता है, विवाह का भी एक कारक होता है। विवाह का कारक शुक्र माना जाता है। तो अब हम डी नाइन में शुक्र की स्थिति देखेंगे। तो शुक्र कहाँ बैठा हुआ है, वो भी छठे भाव में बैठा हुआ है। शुक्र की स्थिति थोड़ी जरूर गड़बड़ है, क्योंकि डी नाइन का कारक हमारा शुक्र छठे भाव में है, तो थोड़ा संघर्ष ये दिखाता है कि वैवाहिक जीवन में थोड़ा बहुत संघर्ष रह सकता है। लेकिन ये तो बहुत सिंपल है कि वैवाहिक जीवन में थोड़ा बहुत संघर्ष तो हर किसी के रहता है, लेकिन बहुत पोजीशन कहीं गड़बड़ नहीं है, सारी चीज अच्छी आ रही है। सिर्फ एक ये आया है कि डी नाइन का जो कारक है शुक्र, वो छठे भाव में पहुंचा है। अब इसके बाद क्या देखते हैं, कारक से सप्तम देखते हैं। तो कारक से सप्तम देखिए, तो शुक्र से सप्तम देखें, एक दो तीन चार पांच छह सात। यहां पे हमको तीन चीज चेक करनी है। नंबर वन, दो चीज चेक करनी है। नंबर वन, यहां पे राशि कौन सी है, दस नंबर राशि है। क्या ये डी वन चार्ट के छठे आठवें बारहवें भाव की राशि तो नहीं? नहीं, डी वन के छठे आठवें और बारहवें भाव की राशि ये नहीं है, ये डी वन के तीसरे भाव की राशि है। तो वेल डन, बहुत अच्छा है। फिर हम देखेंगे कि कारक से सप्तम भाव का जो स्वामी है, कारक से सप्तम भाव में कोई शुभ या अशुभ ग्रह तो नहीं बैठे, तो वहां पे कोई भी अशुभ ग्रह नहीं बैठा है, ये भी एक अच्छी पोजीशन है। और कारक से सप्तम भाव का जो स्वामी है वो कौन बनता है, शनि। शनि फिर त्रिकोण में बैठा हुआ है, तो ये बहुत अच्छा है। दृष्टि हम लोग लेते नहीं है, नवांश चार्ट में, दीप्ति चार्ट में, ये सब लेते नहीं है। तो हमने डी नाइन चार्ट में यही चेक कर लिया। डी नाइन चार्ट में हम लोगों को यही चेक करना है कि डी नाइन चार्ट के लगन में कौन सी राशि है, वो डी वन चार्ट के कौन से भाव की राशि है। अगर डी वन चार्ट के चौथे भाव की राशि है तो पत्नी प्यार करने वाली होगी। डी वन चार्ट के पांचवें भाव की राशि है तो पत्नी प्रेम करने वाली होगी। डी वन चार्ट के छठे भाव की राशि है तो पत्नी हो सकता है बीमार हो। डी वन चार्ट के आठवें भाव की राशि है तो हो सकता है पत्नी कलह करने वाली हो। डी वन चार्ट के नवे भाव की राशि है तो हो सकता है कि पत्नी आपका भाग्य बदल दे, भाग्य लेकर आए आपके लिए। दसवें भाव की राशि है तो आप कह सकते हैं कि पत्नी आपकी जॉब करने वाली होगी।
तो इस तरीके से आपको चेक करना है कि डी वन चार्ट में, डी नाइन चार्ट में लगन में कौन सी राशि है, डी नाइन का लग्नेश किस भाव में गया है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में हो, छठे आठवें बारहवें भाव में ना हो, ये आपको चेक करना है। फिर सेवंथ हाउस देखना है, फिर सेवंथ हाउस का लॉर्ड देखना है, फिर कारक देखना है। कारक आपको मालूम है शुक्र होता है विवाह का, फिर कारक से सप्तम देखना है। तो इस तरीके से आप डी नाइन चार्ट को देखेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कि वैवाहिक जीवन स्थिति कैसी रहेगी। हमने इस चार्ट में भी देखा तो हमें इस चार्ट के अंदर भी कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आई, तो हम यहाँ कह सकते हैं कि भाई इस जातक के वैवाहिक जीवन के अंदर कोई प्रॉब्लम ऐसी नहीं रहेगी। छोटे मोटे तो इशू चलते रहते हैं, वो तो हर किसी वैवाहिक जीवन में चलते हैं, लेकिन कोई ऐसा मेजर इशू नहीं है। शादीशुदा जिंदगी बहुत आराम से गुजरेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और पत्नी बहुत अच्छी होगी, पत्नी जॉब करने वाली होगी, पत्नी जो है वो सुख देने वाली होगी, क्योंकि सुख भाव की राशि यहाँ पे लगन में गई है, तो उससे पत्नी से सुख मिलेगा और पत्नी जॉब करने वाली भी होगी, क्योंकि डी वन के सेवंथ हाउस में जो राशि गई है, पाँच नंबर राशि, वो टेंथ हाउस की राशि है डी वन के, जो डी नाइन के सातवें भाव में गई हुई है। तो इसलिए हमने डी नाइन चार्ट को स्टडी किया। अब डी नाइन चार्ट आपको समझ में आया होगा, समझ में ना आए तो काइंडली पूछ सकते हैं कमेंट्स करके। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चार्ट को, बस केवल ऊपरी सिरे से आपको फील करना है, सपोर्ट के लिए देखना है। जो कुछ देखना है आपको लगन कुंडली में देखना है, लेकिन वर्क चार्ट में आपको थोड़ा सपोर्ट देखनी है कि डी वन में, डी नाइन में, डी थ्री में क्या सपोर्ट मिलती है। ऐसे ही दो चार्ट और होते हैं, डी सेवन जो कि संतान के लिए होता है और डी टेन जो कि प्रोफेशन के लिए होता है। उन दोनों चार्ट्स के बारे में भी मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा। ये मेन चार्ट यही है जो इस्तेमाल होते हैं, D one, D nine, D seven, D three, D ten, ये मेन चार्ट्स हैं जो वर्क चार्ट जो इस्तेमाल होते हैं, जिनको देखना चाहिए। धन्यवाद, जय श्री कृष्ण। इसके अलावा सूचना है कि हम लोग क्लास शुरू करने जा रहे हैं astrology की, जो लोग भी इंटरेस्टेड है वो ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क करके।